मैं सुचित्रा सिंग प्राध्यापक वाड़ेज्य आज आपके साथ साजेदारी का पुनर गठन श्रंकला के अंतरगत साजेदार की सेवा निवरिती या उसकी मित्यु हो जाने पर क्या लेखांकन व्यवार किया जाएगा इस पर चर्चा करेंगे तो इस अध्याय के अंतरगत निम्न विंदूओं पर विचार करेंगे शेश साजेदारों का नया लाब विवाजन अनुपात क्या होगा अभी लाब अनुपात की गढ़ना किस तरह से की जाएगी ख्याती का लेखांकन व्यवार क्या होगा पुनर मुल्यांकन खाता कैसे बनाया जाएगा और संचित लाब और हानियों के संबन्द में क्या समा योजन प्रविष्टियां की जाएगी और सेवा निब्रिज साजेदार की देराशी की गढ़ना तथा उसका भुकतान करने की विधी के बारे में जानेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं नया लाब विभाजन अनुपाद की जैसा कि हम पढ़ चुके हैं अध्यायतीन साजेदारी का पुनर गठन के अंतरगत किसी साजेदार के सेवा निब्रित होने पर या मृत्यू होने पर साजेदारी का पुनर गठन होता है सथा साजेदारी विलेक लागू होता है और वो नया होता है नया बनाया जाता है और शेश साजेदार परिवर्टित शर्टों के अनुसार व्यपसायच जारी रखते हैं नया लाव विभाजन अनुपात के अनुसार शेष साजेदार किसी साजेदार की सेवा निवरित या मृत्यू के बार भविश के लावों का बटवारा करेंगे अब हम जाने ये निकालेंगे कैसे नया लाव विभाजन अनुपात तो शेश साजेदारों का नया लाब अनुपात निकालने के लिए साजेदार का पुराना भाग और उसमें सेवा निवरित या मृत साजेदार का जो भाग लिया गया है उसे जोड देंगे तो इस तरह से हमारे पास नया लाव विवाजन अनुपात आ जाएगा शेश साजेदारों का अब जब नया लाव अनुपात आएगा तो हो सकता है कोई साजेदार अपने भाग का लाप का भाग छोड़े और जो वो लाब का भाग छोड़ेगा उससे कोई साज़ेदार अनुगरहित करेगा तो इस अवस्था में हम अभी लाव अनुपात की गर्णा करेंगे अभी लाव अनुपात विद्दमान साज़ेदारे जिस अनुपात में सेवा निवरित या अमरित साज़ेदार के प्राप्त भाग का अधिकरण करेंगे उसे अभी लाव अनुपात कहते हैं यानि वह अभी लाव अनुपात कहलाता है विद्दमान साजेदारों का लाब में भाग हम गरना करेंगे इसका मतलब जब नया लाब अनुपात लागू हो गया तो विद्दमान साजेदार यानि की सेवा निब्रित साजेदार के अलावा जो विद्दमान साजेदार हैं शेष साजेदार हैं उनके लाब के भाग की गढ़ना करने के लिए उनके नए भाग में से पुराने भाग को घटा देंगे यदि नया भाग अधिक है तो उसे फायदा हो रहा है इसका मतलब उसे अभिलाब हो रहा है और यदि उसका पुराना भाग ज़ादा था और नया भाग कम है इसका मतलब वो अपने भाग का त्याग कर रहा है तो अभिलाब अनुपात की गर्णा दो परिस्थितियों में की जाती है जब किसी साजेदार की सेवा निवरिती हो रही हो या किसी साजेदार की मृत्य हो रही हो और ये जानने के लिए कि कौन अपना कितना भाग त्याग करेगा और ये जो त्यागा गया भागे कौन यानि उनका पुराना जो लाव विभाजन अनुपात था वो तो सेवा निब्रत साजेदार के साथ था और उसके जाने के बाद जो शेश साजेदार हैं विद्दमान साजेदार हैं वो किसी नए लाव विभाजन अनुपात के लिए सहमत होते हैं इस स्थिती में जो अनुपात दिया गया है प्रश्ण के अनुसार वही उनका नया लाव विभाजन अनुपात होगा दूसरी संभावना हो सकती है कि विद्दमान साजेदार सेवा निवरित साजेदार या मलित साजेदार के भाग को पुराने लाव विभाजन अनुपात में ही अधिक रहित करेंगे यहां उनके मध्य नया लाव विभाजन अनुपात करने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि वे उनके बीच जो साजेदार सेवा निवरित हो रहा है उसका भाग पुराने लाव विभाजन अनुपात के समान होगी क्योंकि सूचना के अभाब में ये मान लिया जाएगा कि वे पुराने लाव विभाजन अनुपात में ही उसके भाग का अधि ग्रहन करेंगे और भविश्य के लावों का विभाजन भी इसी अनुपात में करेंगे अब इन परिस्तितियों को जानने के लिए कि जब नया लाव विभाजन अनुपात का सहमती हो रही है और एक साजेदार की सेवा निवरिती हो रही है इस परिस्तितियों को जानने के लिए हम इस पर एक प्रश्न के द्वारा प्रकाश डालेंगे मानते हैं कि A, B और C साजेदार हैं उनके लाब का विभाजन दो अनुपाद, दो अनुपाद, एक के अनुपाद में करते हैं B फर्म से सेवा निवरित हो रहा है इन इस्तिती में नए लाब विभाजन अनुपाद तथा अभिलाब अनुपाद की गढ़ना किस तरह से की जाएगी पहली परिस्तिती है, निम्न परिस्तितियां ली है मैंने मैं तीनों परिस्तितियों को एक साथ इस पर विचार करूँगी पहले भाज में B के भाज के अधिग्रहण की सूचना नहीं दी गई है यानि B जो सेवा निवरित हो रहा है उसका भाज A और C किस अनुपाद में लेंगे इसकी सूचना नहीं दी गई है दूसरे भाज में B का भाज यानि B साजेदार जो सेवा निवरित हो रहा है उसके भाज का अधिग्रहण A और C दो अनुपाद तीन में करेंगे और तीसरी परिस्थिती है कि शेष साजेदारों के मद्ध यानि कि साजेदार जो सेवा निवरित हो गया है उसके बाद शेष साजेदारों के मद्ध नया लाव अनुपाद, लाव विवाजन अनुपाद उन्होंने सहमती से तीन अनुपाद दो माना है तो इन तीनों परिस्थितियों में नया लाब विभाजन कैसे निकाला जाएगा और अभिलाब अनुपाद की गढ़ना कैसे की जाएगी इस पर हम चर्चा करते हैं माल लेते हैं A, B प्रश्ण के अनुसार A, B, C तीन साजेदार है अनुपाद है उनका दो अनुपाद, दो अनुपाद एक B सेवा निवरित हो रहा है इसलिए हम इसको अलग ले लेते हैं अब जो B का भाग है वो A और C लेंगे लेकिन किस अनुपाद में लेंगे इसके बारे में प्रश्ण में कुछ जानकारी नहीं दी गई है तो ऐसी स्तिती में माना जाएगा कि B का भाग A और C अपने पुराने अनुपाद में लेंगे दो बटा पांच का दो बटा तीन चार बटा पंदरा और ये लेंगे दो बटा पांच का एक बटा तीन यानि दो बटा पंदरा हम एका नया भाग निकाल सकते हैं एका नया भाग हो जाएगा एका पुराना भाग दो बटा पांच जमा जो उसे मिला चार बटा 15 छे जमाच चार यानि 10 बटे 15 अब B क्योंकि सेवा निवनिवरित हो गया उसका नया भाग नहीं होगा हम C का नया भाग निकाले C का नया भाग होगा C का पुराना भाग एक बटा 5 जमाग उसको मिला 2 बटा 15 यानि ये आया 5 बटा 15 तो A का नया भाग और B का नया भाग तो A और C का नया अनुपात हो जाएगा 10 अनुपात 5 या 2 अनुपात 1 और इस सिस्थी में देखें कि अगर ये जानकारी नहीं दी गई है कि B किस राशी में अपना अनुपात विवाजित करेंगे या A और C किस अनुपात में अधिग रहित करेंगे तो किसी सूचना के अभाब में वो पुरानी लाब अनुपात में ही अधिग रहित करेंगे और उनका जो नया लाब अनुपात होगा वो भी पुराने लाब अनुपात के समान होगा अब हम दूसरी इस्तिती के वारे में जानते हैं यहां लिखा है B के भाग का अधिगरहन शेश साजेदार दो अनुपात तीन में करेंगे यहां पर अनुपात दिया हुआ है दो अनुपात तीन में करेंगे यानि A और C को A को कितना मिलेगा? दो बटा पांच का दो बटा पांच और C को मिलेगा दो बटा पांच का तीन बटा पांच यह हो जाएगा चार बटे पच्चिस और यह हो जाएगा छे बटे पच्चिस फिर से हम A का नया भाग निकाले A का नया भाग हो जाएगा उसका पुराना भाग जमा जितना उसे नया मिला है अधिग रहित किया है उसने तो यहां हो गया 14 बटे 25 और C का नया भाग C का पुराना भाग था 1 बटा 5 जमा उसे मिला 6 बटा 25 5 प्लस और 6 यह वन गया हमारा 11 बटे 25 तो अब हम देखेंगे A और C का नया भाग बन गया यानि A और C का नया अनुपात जिस अनुपात में वो लाब विभाजित करेंगे वो हो जाएगा 14 अनुपात 11 और हम अपने उत्तर की जाज कर सकते हैं इसका मतलब 25 में से 14 भाग इसको 25 में से 11 तो इन दोनों का जोड बिलाकर 25 बन जाना चाहिए और जिस राशी जिस अनुपात में वो अधिग्रहित करेंगे ये उनका अभिलाव अनुपात हो जाएगा तो आप देख रहे हैं कि हम सासत नए अनुपात के सासत अभिलाव अनुपात की गर्णा भी कर रहे हैं तीसरी परिस्तिती में शेष साजेदारों के मद्धे अब नया लाब विभाजन अनुपात दिया हुआ है यानि ये पुराना अनुपात दिया हुआ है और तीसरी परिस्तिती में नया लाब विभाजन अनुपात दिया है जैसा कि मैंने अभी इस पर चर्चा की कि नया लाब विभाजन अनुपात निकालने के लिए साजेदार के पुराने अनुपात में नया अधिग्रहित अनुपात जोड़ दिया जाएगा लेकिन यहां पर जब B साजेदार निवरित हो रहा है वो किस अनुपात में अपना लाब का भाग A और C को दे जा रहा है इसकी कोई जानकारी नहीं है लेकिन नया अनुपात उन्होंने अपने आप में सैमती बनाई है कि B के जाने के बाद A और C के बीच जो नया अनुपात होगा वो तीन अनुपात दो होगा अब इसके अनुसार हम सीधा हमें यहां नया लाब विभाजन अनुपात निकालने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि वो पहले से ही दिया हुआ है हम निकालेंगे सीधा अभिलाब अनुपात अभिलाब अनुपात यानि की उसका नया अनुपात घटा पुराना अनुपात अगर हम देखें तो यह आता है एक बटा पांच यह आता है A का अभिलाब अब हम निकालते हैं C का अभिलाब देखें सी का नया भाग है दो बटा पांच घटा पुराना भाग है एक बटा पांच एक बटा पांच यानि एक को अभिलाव हो रहा है एक बटा पांच सी को अभिलाव हो रहा है एक बटा पांच तो इनका अभिलाव अनुपात हो जाएगा एक अनुपात एक तो यहां नया लाव व उचना नहीं दी गई थी उस परिस्तिती में शेष साजेदारों का जो पुराना लाब विभाजन अनुपात होगा वही उनका अभिलाब अनुपात होगा और वही उनका नया लाब विभाजन अनुपात होगा दूसरी इस्तिती में जब शेष साजेदार किस राशी में किस अ इस्तिती में नया लाब विभाजन पहले से ही दिया हुआ है यहां पर हमने अभिलाब अनुपात की गर्णा की एक अनुपात एक आया अब हम जानते हैं हम पहले भी नए साजेदार के प्रवेश के समय पढ़ चुके हैं कि जब भी कोई साजेदार अपने लाब का भाग हुआ है वो इस छतिपूर्ती करेंगे इस राशी की छतिपूर्ती करेंगे और उसके लिए हम लेखांकन व्यभार जानेंगे हमने जब लेखांकन व्यभार अध्याय में पढ़ा था तो वहां पर लेखांकन करने के लिए ख्याती का मुल्यांकन किया जाता है अब दो तरह की ख्याती हमने पड़ी एक वो ख्याती जो पहले से ही उस्तकों में विद्वमान है और दूसरी ख्याती जो हमने अरजित की है अपने मेहनत से और वो मेहनत का प्रतिफल जो है उसका मुल्यांकन ख्याती के रूप में किया जाएगा तो यहां पर जब हम ख्याती का मुल्यां आपका भाद अधिगरहित किया है, उन्हें फाइदा हुआ है, जिसे फाइदा हुआ है, वो छति-पूर्टी करेगा, जिसे खानी हुई है, इस ख्याती के मुल्यांकन से. तो उसके अभिलाव अनुपात में हम करेंगे ख्याती का मुल्यांकन. पहला भागे जब ख्याती उनर गठन में जब हमने ख्याती पर पूरा चर्चा की थी उस अवस्था में जब आपके पास ख्याती उस्तुकों में विद्धमान नहीं हैं तब सेवा निब्रित साजेदार जो अपना हिस्सा छोड़ रहा है उसकी शदी पूर्ती की जाएगी इसलिए उसका पूंजी खात से कम हो जाएगा राशी इसलिए उनको हम नाम कर देंगे तो हमारी प्रविष्टी बन जाएगी वर्तमान साजेदारों का पूंजी खाता या शेश साजेदारों का पूंजी खाता जो अभिलाव ले रहे हैं और सेवा निब्रित या मित साजेदार के पूंजी खाते से क्र जो भी लिर्णने लिया गया है उससे हो सकता है कि एक साजेदार नए लाब विवाजन अनुपात के लागू होने पर अपने कुछ भाग का त्याग करें फिर से वही इस्थिती आ गई कि जो अपने भाग का त्याग करेंगा उसे शती पूर्ती का हरजाना मिलेगा उसे और देगा कौन जिसको अभिलाब हो रहा होगा तो उस इस्थिती में भी वर्तमान शेश साजेदार जिनको अभिलाव हो रहा है वो अपने खाते से शती पूर्ती करेंगे एक तो सेवा निव्रित साजेदार की या मिर्त साजेदार की तो वो उनके पूझी खाते में चला जाएगा और इस नई लावन उपात की वज़े से अगर किसी साजेदार ने त्याग किया है तो उसके त्याग करने वाले साजेदार के पूझी खाते में भी इस शती पूर्ती का व्यभार किया जाएगा जब ख्याती पुस्तकों में पहले से ही विद्धमान है तो इसकी चर्चा हम करचुके हैं कि इस ख्याती को अपलिखित करेंगे और अपलिखित करेंगे पुराने साज़ेदारों के ख्याते से हम जान चुके हैं पहले भी नए साजेदार के प्रवेश के समय कि अगर ख्याती पहले से ही पुस्तकों में विदमान है और नया लाब अनुपात आने पर हमने पुरह मुल्यांकन किया है साजे ख्याती का तो एक समय में दो ख्याती नहीं हो सकती तो पुरानी ख्याती जो पुराने साज़ेदारों के पुराने लाब विभाजन अनुपात में उनके खाते से अब है प्रक्षन निखाती, कभी ऐसा हो सकता है कि जब सेवा निवरित साज़ेदार या मित साजेदार के भुकतान के रूप में उसे एक मुष्ट राशी देने का निर्णे करते हैं शेश साजेदार या फर्म तो उसको जो दे राशी है फर्म उससे अधिक राशी का भुकतान करने के लिए जो आधिक के दिया जाएगा वह उसके भाग के ख्याती के रूप में माना जाएगा हम इसे एक उधारण की तरह समझते हैं कि मान लिजे A, B और C साजेदार हैं उनका लाग विभाजन अनुपात, तीन अनुपात, दो अनुपात, एक है यहां C सेवा निवरित हो रहा हैं और उस समय उनके पूंजी खाते में क्रमश है परिसंपत्तियों तथा दाइत्वों का पुनर मुल्यांकन या सब तरह के समायोजन करने के प्रश्चात उनके पूंजी खाते में राशी है 90,000 और A और B उसके दावे के निप्टारे को करने के लिए या फर्म उसके दावे के निप्टारे को करने के लिए उसे एक लाग रुपे देने के लिए सहमत हो जाती है तो यहां 90,000 की जगे अगर आप उसे 1 लाग देने को सेमत हुए हैं तो 10,000 रुपए जो आप उसे आदिक के दे रहे हैं वास्तव में ये उसके ख्याती का भाग है जिसे हम प्रच्छन ख्याती के नाम से जानेंगे चलिए अब हम ख्याती का वेभार कर चुके अब हम जानेंगे कि पुनर मुल्यांकन खाता क्यूं और कैसे बनाया जाता है नए साजेदार के प्रवेश के समय हम इस पर चर्चा कर चुके हैं कि जब भी लाव अनुपात विभाजन में परिवर्तन होता है तो उस समय जितनी भी तुलन पत्रिका में संपत्तियां और दाइत्व हैं उनको वर्तमान मुले में दिखाया जाता है क्योंकि इस पुनर मुल्यांकन से जो भी लाव या हानी होगी वो साजेदारों के बीच में पुराने अनुपात में विभाजित की जाएगी उसका बटवारा पुराने लाव विभाजन अनुपात में होगा तो पुनर मुल्यांकन खाता बनाते हुए हम ध्यान रिखेंगे कि यदि अगर हमारे परिसंपत्यों के परिवर्तन होने पर मुल्य में कमी हो रही है तो उसे नामपक्ष में लिखेंगे और अगर परिसंपत्यों के मूले में विद्धी हो रही है तो उसे जमापक्ष में लिखेंगे साथी यहां एक चर्चा कर लेते हैं कि प्रविष्टियां कैसे की जाएंगी तो जब मूले में विद्धी होगी हम परिसंपत्यों की मूले में विद्धी करने के समय मुल्यांकन खाते में उसको दर्शाएंगे जमापक्ष में हमारी प्रविष्ठी हो जाएगी परिसंपत्यों के मूले में वृद्धी यानि कि जिस परिसंपत्य के नाम से है परिसंपत्य खाता नाम पुनर मुल्यांकन खाता और अगर कमी होगी तो हमारी प्रविष्टी हो जाएगी पुनर मुल्यांकन खाता नाम परिसंपती खाता इसी तरह से दाइत्वों में भी व्रद्धी या कमी देखी जाएगी तो उस इस्थिती में अगर दाइत्वों में कमी होती है तो जिस दाइत्व में कमी हुई है उसे पुनर मुल्यांकन खाते के जमापक्ष में लिख दिया जाएगा और प्रविष्टी हो जाएगी दाइत्व खाता नाम पुनर मुल्यांकन खाता और अगर दाइत्व में वृद्धी होती है तो आपकी प्रविष्टी हो जाएगी पुनर मुल्यांकन खाता नाम दाइत्व ख कि किसी परिसंपत्ती का अभी लेखन तुलन पत्रिका में ना किया गया हो या किसी गैर अभी लेखित दाइत्व का पुनर मुल्यांकन तुलन पत्रिका में नहीं किया गया हो ऐसी स्थिती में उस गैर अभी लेखित परिसंपत्ती का हम मुल्यांकन करेंगे और उसे मुल्या परिसंपतियां खाता नाम पुनर मुल्यांकन खाता और इसी तरीके से गैर अभी लेकित दाइत्व का लेखांकन करने के समय हम प्रवश्टी करेंगे पुनर मुल्यांकन खाता नाम गैर अभी लेकित दाइत्व तो इस तरीके से सारी संपतियों और दाइत्वों का पुनर ध पुराने साजेदारों के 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 पुराने साजे यह सारी प्रविष्टिया, आपको स्क्रीन पर, स्लाइट पर रज़र आ रहे हैं, परिसंपत्यों के पुनर मुल्यांकन और दाइत्वों का भुक्तान, दाइत्वों का पुनर दिधारण में क्या-क्या प्रविष्टियां की चाएंगी इसकी चर्चा मैं अभी आपके साथ जब पुनर मुल्यांकन खाता बना रही थी तब इसकी चर्चा मैंने आपके साथ की है अब सारी संपत्तियों का मुल्यांकन हो चुका, पुनर मुल्यांकन हुआ, दायत्मों का पुनर निर्धारण हुआ और इससे जो भी लाब या हानी हुई वो सेवा निब्रित साज़ेदार के खाते में हस्तांतरित कर दी जाएगी क्योंकि इस लाब और हानी में उसका हिस्सा है उसके जाने से पहले इन परिसंपतियों का मुल्यांकन करके लाब और हानी हमने निर्धारित की है अब जब साज़ेदार फर्म छोड़ कर जा रहा है सेवा निब्रित साज़ेदार या किसी साज़ेदार की मृत्यू हो रही है उस परिस्तिती में तुलन पत्रिका में या इस्तिती विवरण में जो भी आपके संचित लाब या हानी होगी उनका भी समायोजन किया जाएगा कभी-कभी ऐसा होता है कि फर्म जितने भी संचित लाब हैं उनका विभाजन साज़ेदारों के पूझी खाते में नहीं करती है उनका सांत्रण नहीं करती है तो वो आपके स्थिती विवरण खाते में नजर आते हैं से oux देता दिख़रा है आपको पर स्थीति विविढ़न खाते में देता पक्ष की तरफ सामान ये संचे या संचे-कोश या लाव हानी खाते का जमाशेश अगर नामशेश होगा तो वह खानी होगी और अगर जमाशेश होगा तो वो लाख होगा इसी तरीके से कामगार ख्षदी पूर्ती संचे ये अगर कामगार कोई फर्म में काम करते करते उसे किसी तरह की ख्षदी हो जाती है तो उसकी पूर्ती करने के लिए बनाया जाता है अगर कामगार ख्षदी पूर्ती संचे के अंतरगत कोई समायोजन नह इसी तरह से निवेश में उतार चड़ाब के लिए भी एक संचे बनाया जाता है अगर निवेश के उतार चड़ाब में लाब होता है तो इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे लेकिन अगर हानी होती है तो इस हानी की कमी यहां इस निवेश में उतार चड़ाब संचे से की जाएग इसका मतलए जब साज़ेदार सेवा निवरित होगा तो उसे इन सभी सामानय या संजित लाबों का हिस्सा मिलेगा और इसी तरह से अगर उसके जाने के समय फर्म के कोई हानी है जो किताबों में दिखाई गई है जैसे लाब हानी खाते का नाम शेश यह हानी है या विविद्वय जो आपके इस्तिती विब्रण में दर्शाए गए हैं यह हानिया है इन हानियों का भी हस्तांतरण सेवा निब विष्टी क्या होगी तो जब हम साजेदार के संचित लावों को हस्तांतृत करेंगे तो वो सारे संचे हमारे खतम हो जाएंगे उनको हम नाम कर देंगे और पुराने साजेदारों का पुझी खाता बढ़ जाएगा इसलिए उसको ख्राडिट कर देंगे इसी तरह से अगर हा लाबभानीों का बढ़ भार भी पुराने साजेदारों के पुझी खाते से होगा फुराने साजेदारों का पुझी खाता कम हो जाएगा इसलिए उसरे नाम कर देंगे और लावानी खाते का शेश जो भी है जिसका बटवारा आप कर रहे हैं वो खतम हो जाएगा इसलिए उसे credit कर देंगे अब हम रानेंगे सेवान विल साजेदार का पुझी खाता बनाते के समय हम किन बातों का ध्यान रखेंगे हम उसके जमा पक्ष में लिखेंगे जो भी उसका पुझी का शेश है पुझी खाते का शेश या चालू खाते का शेश यहाँ पर जमा पक्ष वाला शेश लिखा जाएगा अगर नाम पक्ष का शेश होगा तो वो नाम पक्ष में लिखा जाएगा ख्याती का भाग जो उसे मिलेगा, संचित लाब का भाग जो उसे मिलेगा, पुनर मुल्यांकन पर अगर लाब हो रहा है तो उसका जो भाग उसे मिलेगा या अगर वर्ष के मद्द में सेवा निवरित होता है तो उसकी पुझी परव्याच या शर्तों के निसार कोई कमीशन या उसको वेतन देना हो उससे जमापक्ष में लिखेंगे इसी तरह से जो कटोतियां उसके खाते से की जाएंगी जैसे चालू खाते जमाका शेश अपलिखित ख्याती का भाग अगर आप कोई हानिया उससे कटोती कर रहे हैं निर्धारित हानिया या पुनर मुल्यांकन पर जो हानी हुई है उसकी कटोती या उसने कोई आहरंट किया ह ब्याज यह सब उसके पुंजी खाते सेख इसरावक करने के बाद जो शेष राशी होगी चाहतो आफ्ड शूक्र या तो इसको मनत्रेंट Jack भुक्तान लिकशें instruments कर रहेते हैं उसके कम के भुखतान नहीं कर साजेदार के खाते में डाल देंगे यहां समझाया है मैंने कि अगर आप साजेदार का जो भी उसका देह भाग है उसका निप्टारा करेंगे तो या तो तुरंत कर देंगे या उसे उसके रिड़ खाते में डालेंगे और रिड़ खाते का भुगतान आप किष्टों में करें जाएगी सेवा निप्रित साजेदार का पूंजी खाता नाम अगर हम रोकड से कर रहे हैं तो रोकड वया बैंक खाते से और अगर हम उसके रिड़ खाते में डाल रहे हैं तो सेवा निप्रित साजेदार के रिड़ खाते से और ब्याच का भुकतान करने के लिए पहले ब्या करेंगे तो प्रविष्टी हो जाएगी ब्याज खाता नाम सेवा निब्रत साजेदार के रिढखाते से और जब किष्ट का भुगतान करेंगे तो हमारी प्रविष्टी हो जाएगी सेवा निब्रत साजेदार का रिढखाता नाम रोकर या बैंक खाते से और यह रिढखाता ह हम तुलन पत्रिका में दाइत पक्ष की और तब तक दिखाते रहेंगे जब तक कि उसकी अंतिम किष्ट का भुगतान नहीं हो जाता और यह अंत में सेवा निप्रिस साजेदार का रिड़ खाता वनाने की पॉर्मेट है हम जमा पक्ष में लिखेंगे पूची खाता जो हम लेकर आएं वहां से शेश उस पर ब्याच की परिगर्णा करेंगे जो नाम पक्ष में जब हम उसका भुगतान करेंगे तो नाम पक्ष में बैंक खाता और बाकी का शेश फिर इस शेश को अगले वर्ष ले जाएंगे दूसरे वर्ष में फिर प्याच की परिगर्णा करेंगे और वर्ष के अंत में उसे या किष्ट के अनुसार जो भी अंतराल होंगे बैंक से उसका भुगतान कर दिया जाएगा इस तरह से यह रिड़ खाता तब तक बनाते रहेंगे जब तक कि अंतिम किष्ट क भुगतान नहीं हो जाता तो मैं उमीद करती हूं आशा करती हूं कि आपको साजेदार के सेवा निवरित होने पर या साजेदार की मृत्यू होने पर किस तरह से लेखांकन व्यभार किया जाता है यह समझ आया होगा आपको इसका लाब मिलेगा अब भ्यास करें प्राइब प्राइब